हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में मैंने आपको लेसन नंबर एट स्टार्ट करवाया था, यानी वीडियो नंबर ट्वेंटी थ्री, है ना। उसके बाद में आज आपको इसका लेसन नंबर एट का अगला टॉपिक बता रही हूँ, वित्त के स्रोत। यानी एक व्यावसायिक संगठन को वित्त प्राप्त करने के कौन-कौन से स्रोत हैं जिनसे वो वित्त प्राप्त यानी पैसा प्राप्त कर सकता है। तो एक व्यावसायिक इकाई विभिन्न स्रोतों से पैसा प्राप्त कर सकती है और प्रत्येक स्रोत की अपनी अपनी विशेषताएँ होती हैं। और इसके लिए हमें क्या समझना होगा कि किस कोष की क्या-क्या विशेषताएँ होती है, क्या-क्या उनके लाभ दोष है, है ना, सबकी अलग-अलग होती है, है ना। और सभी संगठनों के लिए एक प्रकार का स्रोत सही नहीं होता है ना, सर्वश्रेष्ठ नहीं होता है। किस स्रोत का प्रयोग करना, इसके या चुनाव करने के लिए जो है उसके उद्देश्य, लागत, जोखिम के आधार पर किया जाता है, ठीक है ना। कहने का मतलब है कोई भी संगठन जो वित्त प्राप्त करना चाहता है, पैसा प्राप्त करना चाहता है, उसके लिए उसके सामने कई स्रोत है। अब कौन से स्रोत का उसको चयन करना है वो उसकी अलग-अलग स्थिति है, उस पर डिपेंड करता है। जैसे उदाहरण के लिए यदि व्यवसाय को स्थिर पूंजी की आवश्यकता है तो स्थिर पूंजी यानी स्थायी पूंजी, तो उसके लिए दीर्घ अवधि पूंजी स्रोतों की आवश्यकता होगी। दीर्घकालीन जो स्रोत होते हैं ना, वो आपको पहले मैंने एक चार्ट बताया था, चार्ट में अलग-अलग प्रकार थे, अवधि के आधार पर स्रोत जो प्रकार थे उसके हिसाब से जो है दीर्घकालीन स्रोत की आवश्यकता होगी। अगर उसको स्थायी पूंजी, स्थायी पूंजी का मतलब आप जानते ही हैं, लंबे समय के लिए अगर उसको पैसा चाहिए, ठीक है। उसी प्रकार से अगर दिन प्रतिदिन की आवश्यकता की पूर्ति करती है, यानी रोज़मर्रा के छोटे मोटे अगर पैसे भुगतान की आवश्यकता है तो उसको अल्प अवधि के स्रोतों की आवश्यकता होती है, ठीक है। अब हम आप सबसे पहले पढ़ेंगे स्रोतों के बारे में संचित आय। कंपनी जनरली क्या होता है, अपनी पूरी आय को, जो भी उसकी इनकम होती है, उसको अंशधारियों को लाभांश के रूप में वितरित नहीं करती है और बल्कि शुद्ध आय का है ना एक भाग व्यवसाय में भविष्य के लिए उपयोग के लिए संचित कर देती है, यानी रिजर्व कर देती है। कहने का मतलब है जितना लाभ कंपनी को होता है वो सारा लाभ अपने शेयर होल्डर में बांटती नहीं है, है ना। उसमें से कुछ हिस्सा जो है वो वापस इन्वेस्ट कर देती है व्यवसाय के अंदर, है ना। उसे लाभों का पुनर्विनियोग भी कहते हैं और संचित आय भी कहते हैं, दोनों नाम इसके, ठीक है। किसी भी संगठन में पुनर्विनियोग के लिए उपलब्ध लाभ कई तत्वों पर निर्भर करता है, जैसे शुद्ध लाभ कितना है, उस संगठन की लाभांश की नीति या पॉलिसी क्या है, संगठन की इनकम क्या है, उस पर डिपेंड करता है कि कितना लाभ उसको वापस रीइन्वेस्ट करना है, पुनर्विनियोग करना है, ठीक है। इसको कहते हैं लाभों का पुनर्विनियोग, यानी जो लाभ प्राप्त किया है उसको वापस उसका कुछ हिस्सा वापस इन्वेस्ट व्यवसाय में कर देते। एक प्रकार से ये पैसा प्राप्त करने का स्रोत ही हो गया, है ना? पैसा मिल गया हमको व्यवसाय में से, ये आंतरिक स्रोत है, ठीक है ना? व्यवसाय के अंदर ही प्राप्त हो गया। अब इसके गुण क्या है? पहला है, देखिए, संचित आय किसी भी संगठन की पूंजी का स्थायी स्रोत है, यानी कि हमेशा के लिए स्थायी रूप से लंबे समय के लिए हम इसको इन्वेस्ट कर सकते हैं। दूसरा, इसको ब्याज, लाभांश या अतिरिक्त लागत के रूप में कोई खर्च नहीं करना पड़ता, यानी कि अगर हम दूसरे स्रोतों का चयन करते तो हमें क्या करना पड़ता है, पैसा अगर देते, उधार लेते तो ब्याज देना पड़ता है ना। तो कहने का मतलब है इसमें कोई हमें खर्चा नहीं करना पड़ता है, कंपनी की इनकम है, वापस उसमें ही इन्वेस्ट कर दो। तीसरा है, पूंजी आंतरिक स्रोत से जुटाई गई है, अतः संचालन और स्वतंत्रता की लोचपूर्णता भी अधिक होती है, यानी कि इसका हम संचालन है, स्वतंत्रता की लोचपूर्णता का मतलब होता है हम जो है इसमें जब चाहे जब परिवर्तन भी कर सकते हैं, लोचपूर्ण है, हमारी इच्छा है हम कितना इन्वेस्ट करें, ठीक है। और ये व्यवसाय की असंभावित हानि को आत्मसात करने की क्षमता को भी बढ़ाता है। असंभावित हानि जो जिसकी संभावना नहीं है, तो इससे क्या है कि हम इन्वेस्ट करें तो भविष्य में कभी हो जाए अगर हमें नुकसान, तो हम उसकी पूर्ति इस पैसे से कर सकते हैं, ठीक है। इससे कंपनी की क्षमता अंश के बाजार मूल्य में वृद्धि हो सकती है, यानी कि क्षमता अंश होते हैं ना मार्केट में, उनकी वैल्यू भी बढ़ जाती है, क्योंकि कोई भी कंपनी अपने लाभों का पुनर्विनियोग तभी करती है जब वो अच्छा लाभ कमा रही है ना। अगर लाभ ही कम कमा रही तो क्या री इन्वेस्ट करेगी, ठीक है ना। लाभ अच्छा कमा रही है तो वापस जो है उस लाभ का एक हिस्सा उसमें इन्वेस्ट कर देती है, जिससे क्या होता है समता अंश जो है ना उसकी मार्केट वैल्यू यानी शेयर मार्केट में उसकी वैल्यू बढ़ जाती है। अब इसकी सीमाएँ क्या हैं, दोष क्या है, देखिए पहला है सीमा से अधिक लाभ का पुनर्निवेश अंशदारों में जो है असंतोष का कारण भी बन सकता है, क्योंकि उन्हें उपार्जित आय लाभ जो है कम मिलता है। यानी क्या मतलब है, जो शेयर होल्डर होते हैं ना उनमें थोड़ा असंतोष रहता है। अगर हम ज़्यादा पैसा वापस पुनः मतलब इन्वेस्ट कर दें अगर व्यवसाय के अंदर, तो क्या होता है जो अंशधारी होते हैं ना उनको लगता है कि हमें लाभांश कम मिल रहा है, क्योंकि पैसा वापस क्या करा जाता है कंपनी में इन्वेस्ट हो रहा है, तो उनमें एक असंतोष रहता है, ठीक है। और उसके बाद है दूसरा व्यवसाय के लाभों की अस्थिरता के कारण जो है पूंजी का अनिश्चित स्रोत अनिश्चित ही है। लाभ अगर कभी ज़्यादा हो गया तो इन्वेस्ट कर दिया, अगर किसी साल लाभ नहीं हुआ तो नहीं भी कर सकते हैं, है ना। तो ये अनिश्चित स्रोत है ना। इस पूंजी के संयोग लागत को बहुत सी फर्म मान्यता नहीं देती है, इससे कोषों का अनुपयुक्त जो है उपयोग हो सकता है। कई जो संस्थाएँ होती है ना वो इस प्रकार का इन्वेस्टमेंट को मान्यता नहीं देती, यानी पसंद नहीं करती, वो इस प्रकार का स्रोत उपयोग में नहीं लेती हैं। तो ये था आपका लाभों का पुनर्विनियोग या संचित आय, है ना, उसके बारे में मैंने आपको बताया। अब दूसरा स्रोत है व्यापारिक साख।
व्यापारिक साख का मतलब ये होता है जब एक व्यापारी दूसरे व्यापारी को वस्तु और सेवाओं के क्रय के लिए दी गई उधार सुविधा को कहते हैं। यानी कि अगर हम किसी को उधार माल बेच रहे हैं तो एक प्रकार से उसको माल मिल जाएगा और उसको पैसा बाद में चुकाना है तो एक प्रकार से उसकी जो है पूंजी की व्यवस्था हो गई एक तरह से अल्प अवधि के लिए। कहने का मतलब ये है व्यापारिक साख भी, व्यापारिक साख बिना तुरंत भुगतान के माल की आपूर्ति को संभव बनाती है। क्रयकर्ता के खातों में ये साख विभिन्न लेनदार या देय के नाम से दिखाई जाती है। व्यापारिक साख को व्यापारिक संगठन एक अल्प अवधि के वित्त के स्रोत के रूप में उपयोग में लेते हैं और ये उन ग्राहकों को दी जाती है जिनकी वित्तीय स्थिति यानी फाइनेंशियल कंडीशन क्या होती है, मजबूत होती है, जिनकी ख्याति अच्छी होती है। यानी कहने का मतलब आप जानते होंगे कि उधार माल किसको मिलता है, जिसकी ख्याति अच्छी होती है, जिसकी फाइनेंशियल स्थिति अच्छी होती है, पता है कि वो पैसा बाद में चुका देगा, तो उसके प्रकार उसके लिए तो एक बार वित्त की व्यवस्था हो जाएगी ना, उसको पैसा भी चुकाना नहीं, बाद में चुकाना है, है ना। और साख की मात्रा अवधि जिन कारकों पर निर्भर करती है वह है क्रेता फर्म की साख कैसी है, विक्रेता की वित्तीय स्थिति, यानी क्रेता की साख कैसी है, अगर हम किसी को उधार दे रहे हैं तो उसकी साख भी अच्छी होनी चाहिए और विक्रेता की वित्तीय स्थिति भी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि विक्रेता को तो अभी माल उधार बेचना है तो उसकी फाइनेंशियल कंडीशन उसकी भी अच्छी होनी चाहिए कि माल को बनाने में जो खर्चा लगता है तो उसके पास भी पैसा है कि नहीं है, है ना। क्रय की मात्रा कितनी है, भुगतान का पिछला यानी पिछला कितना बैलेंस बाकी है, बाजार में कंपटीशन की स्थिति क्या है, कंपटीशन ज़्यादा होता है तो कई बार क्या होता है माल को उधार बेचना पड़ता है क्योंकि मार्केट में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है ना। तो उसके लिए ये सारी अलग अलग स्थितियाँ होती है जो इस हिसाब से जो है शर्तों पर अलग अलग शर्तों पर उधार की सुविधाएँ दे सकती है, ठीक है। व्यापारिक साख के जो है लाभ क्या है, व्यापारिक साख कोषों का सुविधाजनक और सतत स्रोत है, यानी निरंतर चलने वाला स्रोत है, कोई उधार की सुविधा जो है निरंतर दी जा सकती है। और उसके बाद है यदि ग्राहक की ग्राहक की साख की स्थिति विक्रेता को ज्ञान हो तो व्यापारिक साख तुरंत, यानी कि विक्रेता जानता हो ग्राहक को कि उसकी स्थिति कैसी है तो तुरंत उसको उधार माल मिल जाता है। व्यापारिक साख संगठन की बिक्री को बढ़ाता है, यानी कि कई बार उधार मिल जाता है ना हमें माल, तो क्या होता है माल भी हमारा क्या होगा, ज़्यादा बिकेगा, है ना, क्योंकि उधार लोग ले जाएंगे माल ज़्यादा बिक जाएगा। यदि कोई संगठन निकट भविष्य में बिक्री की संभावित बिक्री आपूर्ति के लिए भंडार स्तर पर वृद्धि करना चाहता है तो वित्तीयन के लिए ये व्यापारिक साख, यानी कोई भी संगठन अपनी जो है स्टॉक में वृद्धि करना चाहता है तो उधार माल ले लेता है और स्टॉक को बढ़ा सकता है, है ना। भविष्य में अगर जैसे मान लीजिए कोई दीपावली का सीज़न आ रहा है या कोई ऐसा त्योहारों का सीज़न आ रहा है तो उसमें क्या लगता है कि माल ज़्यादा बिकेगा तो इस प्रकार से उसको उधार माल की सुविधा मिल जाएगी तो वो ज़्यादा स्टॉक इकट्ठा कर सकता है। कोष की व्यवस्था से इससे इसका संपत्ति पर कोई प्रभाव नहीं, संपत्ति कोई आपको गिरवी वगैरह रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
ठीक है, कोई भार नहीं रहता है। इसकी सीमाएँ क्या है? व्यापारिक साख की, की सीमाओं को देखिए। पहला पॉइंट है, व्यापारिक साख की आसान एवं लोचपूर्ण सुविधाओं का मिलना किसी भी फर्म को अति व्यापार के लिए प्रेरित कर सकता है, जिससे फर्म की जोखिम बढ़ जाती है। कई बार क्या है, जब उधार मिल जाता है ना तो लोग ज़्यादा माल ले लेते हैं और इससे क्या होता है, जोखिम बढ़ जाती है। अगर मान लो माल नहीं बिके बाद में, तो एक प्रकार से उन्होंने माल खरीद तो लिया, उधार में मिल गया इसलिए, तो जोखिम बढ़ जाएगी। दूसरा, व्यापारिक साख के माध्यम से सीमित कोष ही जुटाए जा सकते हैं, लिमिटेड जो है मात्रा में ही हम पैसा जुटा सकते हैं। धन एकत्रित करने के लिए अधिकांश स्रोतों की तुलना में खर्चीला स्रोत होता है। ठीक है, ये टॉपिक आपका समाप्त हो गया, यानी व्यापारिक साख और लाभों का पुनर्विनियोग, जो कि अल्पकालीन अवधि का स्रोत है वित्त प्राप्त करने का। ठीक है, समझ में आया होगा। Okay, next topic next video में। Okay, take care, bye.